एक बार ये आवाज़ कंफर्म कर देंगे बच्चों, एक बारी आवाज़ कंफर्म कर दीजिए अगर आ रही है तो। आवाज़ कंफर्म कर दीजिए। थोड़ी सी NCERT को नीट एंड क्लीन कर दूं आपके लिए। आवाज़ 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 आ रही है? हाँ जी सर आ रही है। All right, so very good morning to all the students. चलिए काफ़ी ज़्यादा तो क्लीन हो गई है, बाकी अब जैसे जैसे हम पढ़ेंगे वैसे वैसे हो जाएगा। ठीक है, कहाँ गए मेरे बच्चे? Good morning, sound is clear, fine fine fine. So very good morning students. Done done. चलिए हेडिंग लिखेंगे एस ब्लॉक। कुछ कुछ बातें जो हमें कॉमन पढ़नी है वो हम नोट्स में पढ़ लेते हैं और उसके बाद वाली बातें हम पढ़ लेंगे NCERT में। ठीक है, क्लास करते हैं स्टार्ट। ऑल राइट, चलिए क्लास स्टार्ट करते समय हमें सबसे पहले ये देखना होगा कि एस ब्लॉक पीरियोडिक टेबल के एक्सट्रीम लेफ्ट में आता है, extreme left in the periodic table. लेकिन जब मैं एस की बात करता हूं तो एस मात्र एक डब्बे के बराबर है और एक डब्बे में दो इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं, एक क्लॉकवाइज और एक एंटी क्लॉकवाइज, यानी कि एस में दो इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं। Therefore S block has two groups only. S block has two groups only. और उनका नाम क्या क्या है? Group one and group two. ये हैं भी बहुत सिंपल, काफ़ी ज़्यादा सिंपल ये ग्रुप्स हैं। कैसे कैसे? नंबर वन, ग्रुप वन, ली ना की रब से फरियाद। है नहीं लगाया मैंने क्योंकि हाइड्रोजन का कंफ्यूजन ऑल टाइम रहता ही है। है ली ना की रब से फरियाद, ठीक है, है ली ना की रब से फरियाद, क्लियर हो गया, ठीक है। इन सब की खासियत क्या है? ग्रुप वन की खासियत क्या है? Number one, one valence electron, एक ही वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, जैसे two comma one, two comma eight comma one, two comma eight comma eight comma one, two comma eight comma eight comma eighteen comma one and so on. यानी कि सब में वैलेंस इलेक्ट्रॉन एक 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 है। Due to only one valence electron, only one valence electron, only one valence electron makes ionization energy very less. बात समझेंगे भाई, आपके पास वैलेंस में एक ही है, एक ही है तो एक को निकालना बहुत सिंपल है, क्योंकि इसको लूज करते ही आप इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन पे पहुँच जाते हो। इसको लूज करते ही सोडियम था, आपने इससे एक इलेक्ट्रॉन दिलवा के Na प्लस कर दिया, प्लस इलेक्ट्रॉन, तो यू रियलाइज कि Na प्लस हो गया two comma eight, which is actually a inert gas configuration. यानी कि ग्रुप वन में, यानी कि ग्रुप वन में आयनाइजेशन एंथैल्पी बहुत कम होने वाली है, आयनाइजेशन एंथैल्पी बहुत कम होने वाली है। Sound is very low, is it? आप अपने मोबाइल की बढ़ा के देख लीजिए प्लीज़ एक बार। परफेक्ट साउंड, आधे लिख रहे हैं perfect. Hello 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 hello, आवाज़ तो ठीक ही आनी चाहिए यार, माइक तो बिल्कुल सेम ही है पिछले पाँच दिन से।
चलिए कोई बात नहीं, अब मैंने माइक अपने पास और रख लिया, कोई बात नहीं, बट वैसे तो आवाज़ क्लियर ही आनी चाहिए। अपने डिवाइस की एक बार आप बढ़ा के देखिए, कोई दिक्कत नहीं है, fine. So N A inert gas configuration, इसीलिए इनका ये जो प्रोसेस है जिसको हम बोलते हैं आयनाइजेशन एंथैल्पी, गैसियस स्टेट में होता है, मुझे मालूम होना चाहिए, वो काफ़ी कम होता है। At the same time, at the same time वो इतना कम होता है, ionization energy is so less that the elements that the elements that the elements can give color to the flame also. मतलब इतना आसान है इलेक्ट्रॉन को एक्साइट करना, इतना आसान है इलेक्ट्रॉन लोअर एनर्जी से हायर एनर्जी में चला जाएगा जब आप उसको हीट करोगे, लेकिन जब वो वापस आएगा तब जो वो रेडिएशन निकालेगा वो विजिबल रेंज में होगी। ये इंपॉर्टेंट है। जब हम उसको एनर्जी देंगे तो वो लो, उससे लो एनर्जी से हायर एनर्जी पे चला जाएगा, और जब वो हाई एनर्जी पे चला जाएगा, जब वो वापस आएगा उससे, तो जो रेडिएशन निकालेगा वो विजिबल रेंज में होगी। ठीक है, ये काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट। इसी चीज़ को हम बोलते हैं फ्लेम टेस्ट, और ये मैं आपको बताऊंगा भी सही, क्योंकि फ्लेम टेस्ट से क्वेश्चन आपके पास है। Which of the elements give flame test, which of the elements does not give flame test. दोनों जगह पे है, मैग्नीशियम नहीं देता, बेरिलियम नहीं देगा, ये सब चीज़ें मैं आपको पढ़ाऊंगा, ग्रुप टू में है ये, बट फ्लेम टेस्ट ग्रुप वन आपको देगा। एक छोटी सी बात यहाँ पे और समझिए जो आपको समझनी होगी, उसको बोलते हैं हाइड्रेशन एंथैल्पी। हाइड्रेशन एंथैल्पी होता है कि आप एक आयन है फॉर एग्जांपल, और आपको एक्वस मीडियम में डाल दिया, गैसियस फेज से एक्वस फेज में जाने में, यानी कि जब आप, जब आप एक इलेक्ट्रॉन को छोड़िए, इलेक्ट्रॉन छोड़ दीजिए, जब आप पानी में डाल दिए जाएंगे तब आप अगर एनर्जी लिबरेट करते हैं, उस चीज़ को बोलते हैं hydration enthalpy. Energy released When an ion is put in aqueous medium. और इसके ऑर्डर में कोई इशू ही नहीं है, इसका ऑर्डर एकदम सेम चलता है, एकदम सेम चलता है ऑर्डर। और वो ऑर्डर क्या है? जो ग्रुप का ऑर्डर है सेम, ली ना की रब से। लास्ट की तो हम बात ही नहीं करते, तो we talk, we need to ignore the last element, क्योंकि रेडियो एक्टिव होता है तो लास्ट एलिमेंट के बारे में जनरली बात हम करते ही नहीं है, ठीक है। तो ये इसका ऑर्डर है और ये ऑर्डर बहुत सिंपल है, लिख लीजिए, hydration enthalpy decreases down the group. ये सेम रहने वाला है हर जगह पे, सेकंड ग्रुप में भी सेम है, डिक्रीजेस डाउन द ग्रुप, ठीक है, फाइन। फर्स्ट वन एस का इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के पास ज़्यादा है, उस पर विजय बोल रहे हैं न्यूक्लियस के पास ज़्यादा है, तो ऑब्वियसली सी बात है, मैं अगर मैं कंपेयर करूँगा लिथियम वर्सेस सोडियम में तो ऑब्वियसली लिथियम की आई ई ज़्यादा होगी, बट आप कंपेयर करिए लिथियम वर्सेस फ्लोरीन में तो ऑब्वियसली लिथियम की कम होगी, क्योंकि आपको निकालना है ना यहाँ से इलेक्ट्रॉन, इसीलिए, ठीक है। होल्ड ज़्यादा होगा, that is true, obviously you need to understand, जब आप ऊपर हैं तो मुश्किल हो गई, down the group I E decreases, right, down the group I E decreases. बच्चे लिख रहे हैं हाइड्रोजन के क्वेश्चंस, हाइड्रोजन और एस ब्लॉक के क्वेश्चंस आपको आज साथ में मिल जाएँगे, टेंशन नहीं है, ठीक है। Please change the background, background अगर आप चेंज करूँगा तो आपकी आधा टेक्स्ट मिट जाएगा, आपको दिखा देता हूँ, फिर आप बाद में बोलोगे सर आपने दिखाया नहीं। देखिए वाइट टेक्स्ट सारा गायब हो गया कि नहीं, ये एक समस्या है, ऐसे कर दें, ये ठीक है।
चलिए, कल की क्लास पी ब्लॉक हम वाइट, कोई दिक्कत नहीं है, पी ब्लॉक को वाइट बैकग्राउंड में डाल देंगे, कोई टेंशन नहीं है, ब्लैक इज फाइन, ठीक है। चलिए, hydrogen, uh, hydration enthalpy decreases down the group. एक चीज यहाँ पे और समझिएगा, तीन टाइप के ऑक्साइड्स की बातें होंगी, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ऑक्साइड्स तीन टाइप के हैं, कौन-कौन से? जिसको बोलते हैं मोनोऑक्साइड, यानी कि एक ओ ऑफ टू माइनस जो नॉर्मल ऑक्सीजन होता है। एक होता है पेरोक्साइड जो होता है ओ टू टू माइनस, और last but not the least होता है सुपर ऑक्साइड जो होता है ओ टू माइनस। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट। अगर आप बहुत ध्यान से देखोगे यहाँ पे ओ का ऑक्सीडेशन स्टेट है माइनस टू, यहाँ पे है माइनस वन, यहाँ पे है माइनस वन बाई टू। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है इसलिए बता रहा हूँ आपको, ठीक है। But the tendency to show superoxide, note कर लीजिए, tendency to form superoxide increases down the group. Tendency to form superoxide increases down the group. इसीलिए, इसीलिए अगर आपको थोड़ा सा भी केमिकल बॉन्डिंग याद हो, थोड़ा सा भी, तो O two minus, क्योंकि O two तो पैरामैग्नेटिक है, O two minus यानी कि सुपर ऑक्साइड वाला O two minus पैरामैग्नेटिक था। नहीं भी पता तो भी कोई बात नहीं, O two is sixteen, एक इलेक्ट्रॉन और सेवनटीन, ऑड इलेक्ट्रॉन्स वाले हमेशा पैरामैग्नेटिक होते हैं, ये भी पता था ऑलरेडी मुझे। तो पैरामैग्नेटिक है, इसीलिए आपके पास NCERT में क्वेश्चन है, why is K O two paramagnetic? K O two is potassium superoxide. NCERT का सवाल है, ये क्वेश्चन NEET का एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है।
फाइन फाइन, क्लियर है? ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये चीज़ सुपर ऑक्साइड के बारे में। Peroxide is O two two minus, तो यहाँ पे आपको ये पता हो कि लिथियम फॉर्म्स ऑक्साइड, अभी NCERT में आएगा भी सही, sodium forms peroxide and potassium rubidium forms superoxide. एक बात ध्यान रखेंगे, पेरोक्साइड में वो ताकत है कि वो ऑक्सीडाइज भी हो सकता है और वो रिड्यूस भी हो सकता है। माइनस वन से वो माइनस टू में चला जाएगा और वो ज़ीरो में भी जा सकता है। अगर ज़ीरो में जाएगा तो वो खुद ऑक्सीडाइज हो रहा है, यानी कि रिड्यूसिंग एजेंट की तरह बिहेव करेगा, जैसे आपने कल की क्लास में हाइड्रोजन पेरोक्साइड पढ़ा था। पेरोक्साइड में वो प्रॉपर्टी होती है। ये वाली बात और ज़्यादा क्लियर रखेंगे, ठीक है, क्लियर है, शाबाश। इसके बाद जब आप देखोगे आपके सिलेबस में सोडियम के कंपाउंड्स दिए गए हैं, जिसमें से washing soda, washing soda is N A two C O three, दस पानी होते हैं इसमें वैसे तो, baking soda N A H C O three, और ऐसे ऐसे कंपाउंड्स आपको दिए हैं। एन ए सी एल भी शायद दिया हुआ है और एन ए ओ एच का भी कुछ कुछ जिक्र है। क्विक लाइम, क्विक लाइम तो कैल्शियम का होता है, N A C L, N A O H C O three and N A two. यहाँ से क्वेश्चन बनता तो है कैसे अ कंपाउंड ए, यहाँ से आपको स्टेटमेंट बेस्ड सवाल मिलते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा स्टेटमेंट बेस्ड सवाल की एस ब्लॉक से आने की टेंडेंसी थोड़ी सी कम होती है, थोड़ी सी कम होती है, क्योंकि, क्योंकि, क्योंकि स्टेटमेंट बेस्ड सवाल जनरली फ्रॉम पी ब्लॉक होता है। लेकिन ये पक्का है कि एक स्टेटमेंट बेस्ड सवाल NEET 2021 में ज़रूर आएगा, सेक्शन बी में ज़रूर आएगा। और अगर मेरे से पूछेंगे तो वो बोरॉन के ऊपर आता है, क्योंकि बोरैक्स बीड वगैरह, ये डाइबोरेन, जितने बोरैक्स हो गया, डाइबोरेन हो गया, इस पे वर्ड प्रॉब्लम काफ़ी शानदार बन जाती है, तो वहाँ से इसके पूछने की टेंडेंसी ज़्यादा दिखती है। ठीक है, fine, great. Sir back slide please, ये लीजिए, कॉपी कर लीजिए आराम से पहले।
ये बच्चा एक ही चीज़ लिखे जा रहा है, keep grinding, keep hustling, keep struggling, because when you struggle you grow, when you grow you learn, and when you learn you are one step closer to your goal. Thank you sir for your effort. Most welcome, most welcome. Sir DPP मिलेगा क्या? हाँ, आज की क्लास के बाद हाइड्रोजन और एस ब्लॉक के कंबाइंड 100 क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, कंबाइंड 100। आराम से ट्राई करिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। फिंगर टिप्स करने और NCERT एक्सरसाइज दोनों करना पड़ेगा सर, प्लीज़ बताइए। दिन कम बचे हैं Rashmi, I would say read NCERT thoroughly. और मैं क्लियर कर दूं, जितने बच्चे इस चैट में हैं उसमें से शायद 1% बच्चे ने एक्सरसाइजेज NCERT की पूरी सॉल्व की होंगी, नहीं की हैं तो कर लीजिए, NEET का पेपर उसमें से आने वाला है। Why are you not listening to me? Hello, आपकी मुझे आवाज़ नहीं आ रही। अच्छा, आप मैसेज कर रहे हो, अच्छा ओके ओके, प्लीज़ कर दीजिए। के ओ टू वाला, ओके, के ओ टू वाला सर, केमिकल बॉन्डिंग वाला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पीडीएफ सेंड नहीं किया आपने। अच्छा, ये बच्चे संजीवनी वाले बच्चे होंगे मेरे हिसाब से। फिंगरप्रिंट सर, केमिकल बॉन्डिंग, हाँ ठीक है, क्लास के बाद आएगा बच्चे, मैंने भेज दिया था, पर मुझे उनको इन्फॉर्म करना कि क्या क्या फाइल्स आपको देनी है। के ओ टू वाला बता दीजिए। ओके ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अरे आज अजीत कुमार आया है, टर्टल। अरे हमारी ऑरेलिया कहाँ गई यार? वो पी ब्लॉक कल होना है बच्चे, ऑरेलिया नहीं मिल रही आज हमें। ये बच्चा टर्टल बोल रहा है, टर्टल तो टॉर्टोइज होता है यार। एक जगह तो बोलिए, एक टॉर्टोइज है और एक ये है क्या, टॉर्टोइज और एक टॉर्टोइज और मेंढक, मेंढक, आई रिमेंबर, आई रिमेंबर। सर आपको ये भी याद है? हाँ जी याद है। देखिए समझ जाइए, मैंने जो आपको केमिकल बॉन्डिंग पढ़ाई है वो खोल दिया मैंने यहाँ पे आपके सामने। अगर आपको थोड़ा सा भी याद हो तो हमने ओ का ये डायग्राम बनाया था जिसमें 2 4 6 8 10 और ऐसे बना था। याद करिए वो दिन। अब जब ओ टू माइनस होगा, यानी कि यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन आपको गेन करना है, एंड स्टिल यू रियलाइज कि आपके पास एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बच गया। करेक्ट, मानना पड़ेगा। एक इलेक्ट्रॉन गेन करना है फिर भी एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बच गया। एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन का मतलब है आप हैं पैरामैग्नेटिक। सिंपल। पीडीएफ कहाँ मिलेगा? Telegram group Udaan rapid revision पे।
नहीं नहीं, फाइन, ठीक है, क्लियर है। चलिए अब आप आ जाइए एन, अच्छा मैं आपको नोट्स में था, सॉरी। तो यहाँ से गिवन कंपाउंड्स में से एस ब्लॉक का क्वेश्चन जरूर आने वाला है, मतलब ये फिक्स है। एस ब्लॉक में से एक वर्ड बेस्ड प्रॉब्लम क्वेश्चन जरूर बनता है, आप उसके लिए तैयार रहिए। एस ब्लॉक से नॉर्मल क्वेश्चन में वो आता है, इंपॉर्टेंट रहता है वो ना। इसके अलावा एस ब्लॉक में कोई भी चीज I E decreases down the group, size increases down the group. और जो चीज़ मैंने आपको पीरियोडिक में बताई थी वो इस चैप्टर में फिर से आएगी, जिसका नाम आएगा शोज डायगोनल रिलेशनशिप, मतलब पड़ोसी से रिश्ता। याद है? हाँ जी सर याद है, वो तो हम भूलते ही नहीं। डायगोनल रिलेशनशिप, ठीक है, क्लियर हो गया, शाबाश। अब चलते हैं वापस NCERT में, जो हमें रीड करनी है बहुत ध्यान से। एस ब्लॉक एलिमेंट्स में मुझे आपको दो ग्रुप्स मिलेंगे, क्या क्या? ग्रुप वन एंड ग्रुप टू, और कुछ नहीं। ग्रुप वन को बोलते हैं एल्कली मेटल्स, ये बातें आप सबको पता हैं, एल्कली मेटल्स। ग्रुप टू को बोलते हैं अल्कलाइन अर्थ मेटल्स, ठीक है, alkali metals, alkaline earth metals, ठीक है। Then you have among the alkali metals sodium potassium are abundant, ऐसा कुछ भी आपको नहीं चाहिए। कोई भी कितना एलिमेंट कौन से परसेंटेज में एग्जिस्ट करता है एटमॉस्फेयर में, सॉइल में, नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए, कोई वैल्यू आपको याद नहीं रखनी। उसकी और बहुत याद आ रही है, कोई बच्चा लिख रहा है, बस याद याद याद, बस याद रह जाती है, ठीक है, ग्रेट। सबसे पहले आया कॉन्फ़िगरेशन, समझना सिर्फ ये है एस में एक इलेक्ट्रॉन होगा valence shell, that is all. Two S one, three S one, four S one, five S one and six S one, as simple as that.
ठीक है, समझ जाएँगे। इसीलिए they readily lose electron to give monovalent M plus ions. Monovalent का मतलब क्या होता है? वैलेंसी 1। और ध्यान रखिएगा एल्कली मेटल लिख लीजिए, alkali metals always show plus one oxidation state. Alkali metals always show plus one oxidation state, fix है, ठीक है। जब आगे देखेंगे तो आपको मिलेगा इनका size, atomic and ionic radii, नीचे टेबल में आएगा, वहाँ दिखाएँगे, एक टेबल रेफर करेंगे, वो ज़रूरी है। आयोनाइजेशन एंथैल्पी बहुत सिंपल है, कंसिडरेबली लो होती है and decreases down the group. Down the group electron निकालना आसान होता है because the distance of the last electron increases from the nucleus. ये पॉइंट हमने बार बार पढ़ा, पीरियोडिक में भी पढ़ा है, ये क्लियर हो गया, ठीक है। Hydration enthalpy decreases down the group, ठीक है। As the size increases, as the size increases hydration enthalpy increases, ये भी आप समझ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। 45 क्वेश्चन में सॉल्विंग क्वेश्चंस कितने होते हैं सर? हैं? सारे सॉल्विंग होते हैं? ये क्या है, समझा नहीं मैं आपकी बात, ठीक है। फिजिकल प्रॉपर्टीज में जब आएँगे, फिजिकल प्रॉपर्टीज में सॉफ्ट होते हैं भाई, बेचारे मासूम है, एक ही इलेक्ट्रॉन है तो मासूम होते हैं, सॉफ्ट होते हैं, इसीलिए however potassium is lighter than sodium, ये नीचे मार्क करना है, यहाँ से क्वेश्चन आया हुआ है। Melting and boiling points are low, table के रेफर करेंगे। Alkali metals and their salts impart characteristic colour, ये टेबल में नहीं है, यहाँ मार्क करना पड़ेगा। Characteristic colour to an oxidising flame, क्यों है? क्योंकि heat from the flame excites the outermost orbital electron to a higher energy level, लेकिन जब वो वापस आएगा, when the excited electron comes back to the ground state, जैसा मैंने आपको समझा दिया, there is emission of radiation in the visible range. ठीक है, समझ सकते हैं, great. Then you have crimson red, colours बहुत इंपॉर्टेंट हैं, सोडियम, पोटेशियम, रूबिडियम, क्योंकि, क्योंकि ये क्वेश्चंस आपके पास पी वाई क्यू में हैं। Match the following, match the following या which of the following is incorrect.
यहां से ये क्वेश्चन बन सकता है। फाइन, अल्कली मेटल को फ्लेम टेस्ट से पकड़ सकते हैं। अब आ जाइए इस टेबल पे, क्योंकि ये टेबल में कुछ कुछ चीज़ें मुझे ध्यान रखनी पड़ेंगी। हालांकि पूरी टेबल याद नहीं रखनी, no, do not learn the complete table, ठीक है, बट कुछ कुछ चीज़ें आपको जो मालूम होनी ही हैं वो क्या-क्या हैं देखिए। क्या मास तो देखिए बढ़ रहा है, कोई मतलब नहीं है, कॉन्फ़िगरेशन में भी कोई दिक्कत नहीं है, आयनाइजेशन एंथैल्पी कम हो रही है, कोई दिक्कत नहीं है, हाइड्रेशन का कोई वैल्यू चाहिए नहीं, सेम है। रेडियस की बात करेंगे, इंक्रीज कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, आयोनिक रेडियस इंक्रीज कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, मेल्टिंग पॉइंट डिक्रीज कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, नोट कर लीजिए, मेल्टिंग पॉइंट डिक्रीज कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। जहां पैटर्न रेगुलर है वहां कोई दिक्कत है ही नहीं। Wherever the pattern is regular, sir melting point decreases down the group, खत्म हो गया, सोचना ही नहीं है, एक सिंगल स्टेटमेंट में बात खत्म। वैल्यूज नहीं पूछेगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। Boiling point, uh, decreases down the group, very good, decreases कर दिया बॉइलिंग पॉइंट, कोई ट्रेंड ही नहीं हुआ, खत्म। डेंसिटी एक ट्रेंड है क्योंकि यहां से क्वेश्चन भी आया हुआ है। Sodium is heavier than potassium. हल्का भारी, हल्का भारी, हल्का भारी, हल्का भारी, हल्का भारी, हल्का भारी, सर हल्का भारी, हल्का भारी और भारी, ये इंपॉर्टेंट है। डेंसिटी का एक एक्सेप्शन आ गया और इसलिए यहाँ से क्वेश्चन भी आ गया। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में आप खुद देखोगे डेंसिटी के ऊपर, ऑर्डर के ऊपर क्वेश्चन है, ऑर्डर ऑफ डेंसिटी। अगेन आपको वैल्यू नहीं याद रखनी, ठीक है, समझ जाएंगे, ग्रेट। आगे चलते हैं, केमिकल प्रॉपर्टीज एयर से रिएक्ट करने की बात आई, मैंने क्या बताया, lithium forms monoxide, sodium will form peroxide, other metals बनाएंगे सुपर ऑक्साइड। अब भाई लिथियम होता है एल आई प्लस, ऑक्साइड होता है O two minus, L I two O, बात खत्म। ऐसे ही N O two O two मैंने बना के दिखाया आपको, और फिर के ओ टू। क्वेश्चन है what is the oxidation state of K O two? भाई के ओ टू में के का पूछा है, ध्यान रखिएगा, बच्चे फटाफट से ओ का बता देते हैं, क्वेश्चन में के का है, के इज प्लस वन, क्योंकि एल्कली मेटल्स हमेशा प्लस वन देते हैं, ऑलवेज शो प्लस वन।
ठीक है, ठीक है, क्लियर हो गया, शाबाश। जब आप यहाँ पे आते हो टूवर्ड्स वाटर में आपको कुछ नहीं करना, छोड़ दीजिए। यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये है, कुछ कुछ बातें जो आपको याद रखनी ही होंगी, उसको पॉइंट वाइज पॉइंट लिखेंगे। क्या क्या पॉइंट वाइज पॉइंट लिखने वाले हैं कि the alkali metals react to form hydroxide नहीं चाहिए। Lithium has most negative E naught value, note करिएगा अपने नोट्स में, lithium has most negative E naught value, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट सवाल यशी, क्योंकि के ओ टू में ओ टू माइनस में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, अभी तो दिखाया था यार, क्या सेम क्वेश्चन बार बार पूछे जा रहे हैं बताइए। ठीक है, its reaction with water is less vigorous than that of sodium. Sodium का रिएक्शन ज्यादा विगरस है with water which has the least negative E naught value among the alkali metals. This behavior is attributed to, ये क्वेश्चन है आपके पास और ये क्वेश्चन बनता है रीजनिंग का, क्या कि क्यों लिथियम का रिएक्शन इतना विगरस नहीं है, क्योंकि, क्योंकि this behavior of lithium is attributed to small size, high hydration energy. Other metals of the group, other metals of the group react vigorously, यानी कि मात्र लिथियम का रिएक्शन लेस विगरस होगा। Although lithium is most negative, its reaction is less vigorous, यानी कि lithium has least vigorous reaction with water. ठीक है, क्लियर हो गया, समझ जाएँगे, बहुत इंपॉर्टेंट, गुड। सक्षम मेरे से पूछे जा रहा है एक सवाल, सर आपने नेस्टर अकेडमी क्यों छोड़ा? क्योंकि मैंने UDAAN ज्वाइन कर लिया बच्चे, इसलिए नेस्टर अकेडमी Okay, I don't know आप कहाँ से हैं, but it's, it's an old story. Anyways, अच्छा लगा मुझे कि आप मेरे आसपास रहते हैं। मैं यहाँ हूँ, यहाँ हूँ, यहाँ, यहाँ नहीं, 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 यहाँ नहीं है, यहाँ भी नहीं है। चलिए ठीक है, दूर है, कोई बात नहीं। न्यूमेरिकल टाइप्स क्वेश्चन कितने आएँगे? मिनिमम आएँगे, मिनिमम इस बार बता रहा हूँ। अरे न्यूमेरिक यार एक मिनट, फिजिकल केमिस्ट्री तो न्यूमेरिकली आएगी राक्षसों, फिजिकल केमिस्ट्री तो राक्षस ही आएगी, सॉरी राक्षस नहीं, न्यूमेरिकली आएगी। तो यू रियलाइज कि 45 में से ऑलमोस्ट 12-15 क्वेश्चन तो आपको मिलेंगे ही मिलेंगे, 12-15 सवाल तो आपको मिलेंगे ही मिलेंगे भाई, ठीक है, great. Then you have the alkali metals react with dihydrogen at about 673 Kelvin, ठीक है, to form hydrides. Uh, all the alkali metal hydrides are ionic solids with high melting points. छोड़ दीजिए, टुवर्ड्स हैलोजेंस को आप छोड़ दीजिए। रिएक्ट विगरसली है, vigorously to form ionic halide. Simple, LiCl, NaCl, कोई लॉजिक नहीं है, छोड़ दीजिए, ठीक है, ग्रेट। चलेंगे, it is because of the high polarization capability of the lithium ion. क्या है? लिथियम हैलाइड्स आर कोवलेंट। क्यों? अभी अभी पढ़ाया था दो दिन पहले, जिसका नाम था फजान्स रूल। छोटा कटायन, छोटा कटायन कोवलेंस शो करेगा, बताया था कि नहीं? यही वो बोल रहा है, because of the high polarizing, polarization capability of lithium ion. छोटा कटायन पोलराइजिंग पावर शो करेगा, इसीलिए, इसीलिए कोवलेंट कैरेक्टर होता है। डन है, वेरी गुड। एक बार वाटर वाला फिर से दिखा दीजिए, देख लीजिए भाई, वाटर वाला देख लीजिए आराम से। वाटर वाले में सिंपल है कि सिर्फ और सिर्फ लिथियम का रिएक्शन पानी के साथ थोड़ा ठीक ठाक होता है, एक्सप्लोजिव वो भी है बट थोड़ा कम। सोडियम और उसके नीचे वाले एलिमेंट्स तो बहुत एक्सप्लोजिव होते हैं, ठीक है, समझ जाएँगे, करेक्ट। अब आ जाएँगे रिड्यूसिंग नेचर पे। देखिए तीन चीज़ों का प्रोसेस है, फ्लोरीन में ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। सब्लिमेशन एंथैल्पी, गैस से सॉलिड चल रहे हैं, सॉलिड से गैस चल रहे हैं, दोनों को सब्लिमेशन ही बोलते हैं। फिर गैस ने इलेक्ट्रॉन दिया, आयनाइजेशन एंथैल्पी, आयन पानी में गया, एक्वस बन गया, हाइड्रेशन एंथैल्पी। इन तीनों का सम, सम चाहिए होता है, तीनों का, तीनों का सम चाहिए होता है रिड्यूसिंग पावर के लिए। बात समझिएगा, और ऑक्सीडाइजिंग पावर के लिए मात्र इस रिएक्शन को उल्टा करना है, आपको इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी मिल जाएगी और हो जाती है ऑक्सीडाइजिंग पावर जो हम फ्लोरीन में पढ़ते हैं। रिड्यूसिंग पावर का मतलब है कि मैं खुद ऑक्सीडाइज होना चाहता हूँ। रिड्यूसिंग पावर का मतलब है I want to oxidise myself. और अगर मुझे खुद को ऑक्सीडाइज करने का मन है, यानी कि आप मुझे रिड्यूसिंग एजेंट बोलोगे, और वो चीज़ with the small size of lithium, lithium being the most and sodium the least powerful, यानी कि lithium is the strongest reducing agent in group 1। Note कर लीजिएगा, strongest reducing agent in group 1। Fine, clear हो गया? फाइन, क्लियर हो गया। Then you have the highest hydration enthalpy lithium को क्यों है? With the small size of its ion, lithium has the highest hydration enthalpy. बताइए सक्षम को कितनी टेंशन हो गई आज। सर आपके पास ग्रीन कलर की बाइक है, सर उसकी चाबी वाइट कलर की है, उसका की चेन कुछ ब्लू कलर का है, सर, सर आप सर्विस यहाँ से कराते हो, सर आपकी बाइक में कैस्ट्रॉल का इंजन ऑयल डला है, सर आपके पास गाड़ी भी है, सर आपकी गाड़ी में लाइट भी है, सर आपकी गाड़ी में वाइपर है, सर आप पेट्रोल कहाँ से डलवाते हो, सर पेट्रोल में प्योरिटी है। ओ यार पढ़ ले यार, चिल मार, क्या टेंशन लेता है छोटी छोटी बातों की। बैटरी लो, बैटरी लो, सक्षम रुकिए, लैपटॉप की बैटरी लो है, मैं बाइक स्टार्ट करके आता हूँ, एक मिनट रुकिए। Very good sir, when will you send questions of hydrogen? Sakshi, after this class, both hydrogen and S block together. Fine, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे बच्चे बोल रहे हैं कि सर हमें एग्जाम्पल 10.2 समझाइए। 10.2 समझ लीजिए क्योंकि ये क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट, थोड़ा सा इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से रिसेंबल करता है बट है बहुत इंपॉर्टेंट।
फाइन, ठीक है, गुड, वेरी गुड, यही सब NEET में आएगा। यस, देखिए सी एल टू का सी नॉट, अ, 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 ध्यान से देखेंगे एक बारी क्वेश्चन को। C L two C L minus, electron gain कर रहा है C L two, one point three six है। I two I minus zero point five three है, टेंडेंसी कम है। ए जी प्लस से ए जी उल्टा दे दिया है, इलेक्ट्रॉन गेन करना है, प्लस जीरो पॉइंट सेवन नाइन, और एन ए प्लस से N A minus two point seven one, N A plus से एन ए यानी कि एन ए से N A plus two point seven one, L I plus से L I minus three point zero four यानी कि एल आई से L I plus three point zero four. Arrange the following in decreasing order of reducing strength. ठीक है, रिड्यूसिंग स्ट्रेंथ का क्या मतलब है? ऑक्सीडाइज इटसेल्फ। अब देखिए ये तो कितना आसान हो गया कि नहीं, ऑक्सीडाइज इटसेल्फ करना है। और ऑक्सीडाइज इटसेल्फ करने का क्या मतलब है? ऑक्सीडाइज इटसेल्फ करने का क्या मतलब है कि भाई मेरे लिए इलेक्ट्रॉन देना आसान होना चाहिए, इलेक्ट्रॉन देना आसान, इलेक्ट्रॉन देना आसान। ठीक है सक्षम, मैं मान गया बच्चे आप मेरे से पढ़ते होगे। हाय सक्षम, आप कैसे हो? ठीक है, हो सकता है आप पढ़ते हो बच्चे, अभी मुझे टू बी वेरी ऑनेस्ट याद नहीं है, बट कोई बात नहीं। Hi Saksham, all the best. ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन देना आसान। अब खुद देखिए लिथियम के लिए इलेक्ट्रॉन देना 3.04 जितना आसान है, तो ऑब्वियसली सबसे पहले लिथियम, फिर सोडियम के लिए 2.71, फिर सोडियम। अब देखेंगे आई माइनस ये 0.53 है, एजी का एजी प्लस माइनस जीरो पॉइंट सेवन नाइन, माइनस जीरो, क्योंकि देखिए एजी प्लस से एजी 0.79 है, तो एजी से एजी प्लस उल्टा करना है तो माइनस जीरो पॉइंट सेवन नाइन, तो वो इसके बाद आएगा, तो एजी इसके बाद और फिर क्लोरीन, एज सिंपल। ठीक है, समझ जाएँगे, great. Then you have in liquid ammonia, liquid ammonia में मात्र एक नाम है जिसका नाम होता है अमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन। समझ जाइए क्या है, इक्वेशन बैलेंस आपको नहीं चाहिए होती, लेकिन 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 the alkali metals dissolved in liquid ammonia giving deep blue solution. ये बात पता होनी चाहिए। अमोनिया के साथ हम बनाएँगे डीप ब्लू सॉल्यूशन।
आज ब्लू है अमोनिया अमोनिया अमोनिया, और ब्लू है ब्लू है ब्लू है ब्लू है ब्लू है अमोनिया, ये वाली चीज़ है, ठीक है। और ये इंपॉर्टेंट भी है। क्या कॉन्सेप्ट है कि एक इलेक्ट्रॉन जो है ना, देखिए बात समझिएगा, यहाँ पे x प्लस वाई आपको बैलेंसिंग नहीं चाहिए, उसकी टेंशन नहीं है, लेकिन NH3 के साथ इलेक्ट्रॉन चिपकेगा, NH3 के साथ इलेक्ट्रॉन चला जाएगा, और इसीलिए देखिए क्या बोल रहे हैं, the blue colour is due to the ammoniated electron. ये वही वाला इलेक्ट्रॉन है जो अमोनिया के साथ पेयर हो जाएगा, और यही एक रीजन है इसको ब्लू कलर देने के लिए, क्योंकि which absorbs energy in the visible region. As simple as that, topic close. ठीक है, and on standing slowly liberates hydrogen in the amide. ठीक है, खत्म। अब आ गए यूजेस पे। यूजेस तो आपको कुछ करना ही नहीं है, पढ़ लेते हैं। White metal lead to make white metal bearings for motor engines, with aluminium to make aircraft, with magnesium to make armor plates. It is used in thermonuclear reactions. Lithium is also used to make electrochemical cells. Sodium used to make sodium lead alloy to make PbEt4. These organolead compounds were earlier used as anti-knock additives to petrol, but nowadays vehicles use lead-free petrol. Liquid sodium is used as coolant in fast breeder nuclear reactors. इसको मार्क कर सकते हैं। Potassium has a vital role in biological systems. KCl is used as fertilizer. Potassium hydroxide is in the manufacture of soft soap. It is used as excellent absorbent of CO2. Cesium is used in devising photoelectric cells. और आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे आपकी चीज़ एक लेवल की ख़त्म हो गई। ठीक है, यूजेस बिल्कुल यहाँ पे इंपॉर्टेंट नहीं है। ठीक है, ग्रेट। अब हम आ गए हैं ऑक्साइड्स एंड हाइड्रोक्साइड्स पे। ऑक्साइड मैंने क्लियर कर दिया बच्चे, लिथियम फॉर्म्स ऑक्साइड है, सोडियम फॉर्म्स पेरोक्साइड है, and potassium forms super oxide. अब वो क्या बोल रहा है, लिथियम ऑक्साइड तो बनाता ही है, थोड़ा सा बनाएगा पेरोक्साइड, सोडियम पेरोक्साइड तो बनाता ही है, थोड़ा सा बनाएगा super oxide, but majority lithium forms oxide, sodium forms peroxide and potassium onwards they form super oxide and it's done. ठीक है, समझ जाएँगे, ग्रेट, समझ जाएँगे, great. Then you have oxides are easily hydrolyzed by water to form the hydroxides according to the following reactions.
कुछ नहीं करना आपको। ऑक्साइड, सुपर ऑक्साइड, पेरोक्साइड का पानी से रिएक्शन आपको हमेशा हाइड्रोक्साइड, हाइड्रोक्साइड, हाइड्रोक्साइड देगा। बस इतनी सी बात समझ जाइए। It always forms hydroxide all the time, always forms hydroxide irrespective of कि आप कौन से ऑक्साइड में हो। ठीक है, why is K O two paramagnetic question आ गया, क्योंकि ओ टू माइनस पैरामैग्नेटिक है। यही चीज मैंने आपको डायग्राम में दिखा भी दी। और वो कहाँ पे है? पाई स्टार ऑर्बिटल में। Pi star like a star, pi star like a star, pi star orbital में एंटी बॉन्डिंग में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। And so you are done with this also, काम खत्म हो गया। अब आप आ गए किस पे? हैलाइड्स पे। Hydroxides are obtain are all white crystalline solids, छोड़ दीजिए। Alkali metal halides are all high melting colourless crystalline solids. They can be prepared by the reaction of the appropriate oxide, hydroxide or carbonate with aqueous hydrohalic acid. Hydrohalic मतलब कंफ्यूज मत होइएगा ये कौन सा एसिड है, ये होता है हाइड्रोहालिक मतलब हैलोजन, हाइड्रोक्लोरिक ऐसे, हाइड्रोआयोडिक मतलब वो वाली चीज़ है, H C L, H B R, hydrobromic, तो एच ए एल मतलब हैलोजन है यहाँ पे। सर हाइड्रोहालिक तो कभी पढ़ा ही नहीं, मैंने भी नहीं पढ़ा था <laughs> अभी अभी पढ़ा। हाइड्रोहाल, हाल मतलब हैलोजन, ठीक है, great. Then you have the melting and boiling point always follow the trend. Question आ गया यहाँ से, melting and boiling point always follow the trend. Fluoride, chloride, bromide, iodide, simple decreases down the group. Fine. All these halides are soluble in water. Low solubility of LiF, simple इसलिए क्योंकि कोवेलेंट बिहेवियर होता है तो सॉल्युबिलिटी कम होगी due to its high lattice enthalpy, whereas the low solubility of CSI is due to smaller hydration enthalpy of two ions. Other halides of lithium are soluble in ethanol, acetone, ethyl acetate. LiCl is soluble in pyridine also. इसको मार्क कर लीजिए क्योंकि ये अलग से लिखा है, ठीक है, समझ जाएँगे, बात समझनी है बहुत ज़रूरी। सॉल्ट्स ऑफ ऑक्सो एसिड्स, कौन कौन से सॉल्ट्स हैं? सल्फ्यूरिक एसिड है, कार्बोनिक एसिड है, कोई लॉजिक नहीं लगाना इसमें। Alkali metals form salts with all oxo acid, सबके साथ मैं सॉल्ट बनाऊँगा। स्टेबल टू हीट, इंपॉर्टेंट क्या है? The stability of carbonates decreases.
Down the group the stability of carbonates increases. Note करिएगा, जैसे जैसे नीचे जाएँगे स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोनेट बढ़ेगी, स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोनेट बढ़ेगी। और ये है बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट। क्या? Lithium carbonate is not so stable in heat. नीचे जा रहे हैं तो बढ़ रही है, तो ऑब्वियसली लिथियम कार्बोनेट स्टेबल नहीं होगा। Lithium being very small in size polarizes large carbonate ion, leading to the formation of more stable oxide and CO2. भाई लिथियम कार्बोनेट अपने आप टूटना शुरू कर देता है, क्या बनाएगा? Oxide and carbonate, and this combination is more stable. इसीलिए लिथियम कार्बोनेट, लिथियम बाइकार्बोनेट एग्जिस्ट ही नहीं करता। फाइन, दोनों चीजें, लिथियम कार्बोनेट भी अनस्टेबल है, वो टूट जाता है ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड में, लेकिन लिथियम बाइकार्बोनेट तो एग्जिस्ट ही नहीं करता। क्लियर रखेंगे, ठीक है। एनोमलस प्रॉपर्टीज ऑफ लिथियम क्यों है? फर्स्ट ग्रुप ऑफ द है, फर्स्ट एलिमेंट ऑफ द ग्रुप, तो small size, high polarizing power obviously. As a result there is increased covalent character, Fajans rule. Lithium shows पड़ोसी रिलेशनशिप, लिथियम शोज पड़ोसी रिलेशनशिप टू मैग्नीशियम। सिंपल, खत्म हो गई ये चीज, खत्म हो गया। Points of difference between lithium and alkali metals, क्यों इसका एनोमलस बिहेवियर क्या है वो देख सकते हैं। मच हार्डर है, melting point boiling point higher होते हैं, वो ट्रेंड में देख लिया, decreases down the group, trend में देख लिया था, छोड़ दीजिए। Least reactive but strongest reducing agent, ये भी हमने पढ़ लिया कि ये स्ट्रॉन्गेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट है। आगे पढ़ेंगे deliquescent and crystallizes as a hydrate, whereas other alkali metals do not form deliquescent मतलब पानी के साथ बहुत जल्दी से ये बॉन्ड बना लेता है deliquescent. Lithium hydrogen carbonate is not obtained, bicarbonate exist ही नहीं करता, ऑलरेडी पढ़ लिया। Forms no ethynide on reaction, ethyne छोड़ दीजिए। Lithium nitrate when heated gives lithium oxide. Nitrate जब है, देखिए कार्बोनेट की डिकम्पोजिशन भी सेम बताई थी मैंने आपको, L I two O, N O two और ओ टू, जबकि और कोई अगर हीट करेंगे तो नाइट्रे, नाइट्राइट और ऑक्सीजन मिलता है, यहाँ पे ऑक्साइड मिलता है, नीचे नाइट्राइट मिलता है, यहाँ पे ऑक्साइड मिलता है, ठीक है। क्या नीचे नाइट्राइट मिलेगा, whereas other alkali metals nitrates decompose to give nitrate. यहाँ से क्वेश्चन आपके पास है, लेकिन अब आप आ गए हैं some important compounds of sodium. जैसा मैंने आपको बताया, सबसे पहले आएगा वॉशिंग सोडा, कुछ आपको नहीं करना, इसमें से कुछ भी नहीं करना। Indeed washing soda class tenth का सवाल था, ट्वेल्थ में बहुत डाउट आता है, लेकिन सोडियम बाइकार्बोनेट का decomposition to produce Na2CO3, ये रिएक्शन एक इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। Decomposition of sodium bicarbonate to form sodium carbonate, ठीक है, great. Then you have in this process NH3 is recovered when the solution containing NH4Cl is treated with calcium hydroxide. Calcium chloride is obtained as byproduct. नहीं चाहिए, आगे चलेंगे। प्रॉपर्टीज में देखेंगे, ये क्या कर दिया सर आपने, सॉरी। प्रॉपर्टीज में देखेंगे is a white crystalline solid, decahydrate होता है, टेन एच टू ओ नोट्स में लिखा है, नहीं जाना। Readily soluble in water, heat करने पे ये रिएक्शन इंपॉर्टेंट है, हीट करने पे 10 में से 9 निकल जाएँगे और ज़्यादा हीट करने पे 10 के 10 निकल जाएँगे। इंपॉर्टेंट, ये इंपॉर्टेंट है। हीट करने पे पहले 9 फिर 10वां। सोडियम कार्बोनेट पहले 9, पहले 9, देन 10, पहले 9 देन 10, ठीक है, समझ जाएँगे, very good. Then you have carbonate part of sodium carbonate get hydrolyse, use आपको चाहिए ही नहीं। सोडियम क्लोराइड नमक को बोलते हैं, नहीं पढ़ना ही नहीं, लेकिन सोडियम क्लोराइड जब आप राइट में आओगे तो आपको यहाँ पे मिलेगा। The solution is then filtered crystallines melts at 1081, नहीं नहीं नहीं, सोडियम क्लोराइड आपको कुछ चाहिए ही नहीं, अवॉइड दैट। यहाँ से कोई क्वेश्चन नहीं बनता, आप रीड कर पाएँगे बट क्वेश्चन नहीं बनता। Don't get into this at all, don't get into this, ठीक है। Then you have sodium hydroxide की प्रिपरेशन है कास्टनर कार्लर सेल, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहीं पे एक वर्ड आएगा ब्राइन। ब्राइन मतलब होता है NaCl solution. ब्राइन का मतलब होता है NaCl solution. ब्राइन का मतलब होता है NaCl solution. तो कैथोड पे क्या होने वाला है और एनोड पे क्या होने वाला है? Amalgam is treated with water. जो एनो कैथोड पे जो आया, amalgam is treated with water to give sodium hydroxide. जो कैथोड पे आया वो मुझे देगा NaOH। जो कैथोड पे आया वो मुझे देगा NaOH।
ठीक है। Then you have the sodium hydroxide solution at the surface reacts with CO2 in the atmosphere to form sodium carbonate, and that is all. Magnesium bicarbonate, uh, sodium bicarbonate, sorry, uh, baking soda, baking soda NaHCO3 preparation, उसी रिएक्शन का उल्टा कर दिया, इसलिए मैं आपको बता ये रिएक्शन, क्योंकि इसका उल्टा सीधा दोनों आपके सिलेबस में है, that is important. Fine. Biological importance of sodium and potassium. Sodium ions are found primarily on the outside of cells, being located in blood plasma and in interstitial fluid. Bio वाले बच्चे हैं, ध्यान रखिएगा। These ions participate in transmission of nerve signals, regulating sodium and potassium, although so similar, differ quantitatively in their ability. The potassium ions are the most abundant cations within cell fluids, where they activate many enzymes, participate in the oxidation of glucose to produce ATP, and sodium are responsible for the transmission of nerve signals. There is a very considerable variation in the, uh, concentration of sodium and potassium ions found on the opposite sides of cell membranes. As a typical example, in blood plasma, sodium is present to the extent of 143 millimoles, whereas potassium level is only 5 within the red blood cells. These concentrations, uh, change. These ionic gradients demonstrate that a discriminatory mechanism called the sodium-potassium pump operates across the cell membranes, which consumes more than one-third of the ATP used by a resting animal. ठीक है, आपको बायो की आवाज़ से रीड करना है, इसके अलावा कुछ नहीं। बायो के टर्म से आप इसको रीड कर लीजिएगा। ग्रुप 1 आपका खत्म हो गया। और बताइए आपके क्या हाल चाल है। 2 मिनट के ब्रेक के बाद ग्रुप 2 शुरू करते हैं। Can anyone tell me that की सेक्शन कट ऑफ भी होती है क्या? नहीं होती। I can tell you. हम्म, ये भी ब्लॉक फ्रॉम क्लास ट्वेल्थ या P block from class twelfth भी उस बार इंपॉर्टेंट फॉर NEET, NEET 2020 में आया है। हाँ जी, सोडियम पोटेशियम पंप, यस। केमिस्ट्री चारों बुक्स एक एक बार पढ़ने में कितना टाइम लगेगा, कोई बता सकता है? शिंकोशीनी, ये कौन सा जापानीज नाम है भाई? ए शिंकोशीनी, शिंकोशीनी। चारों बुक्स पढ़ने में 4 दिन लगेंगे, एक दिन में एक बुक हो जाती है। अगर आप सुबह 5 बजे से शाम को 9 बजे तक पढ़ेंगे तो हो जाएगी, नहीं तो 4 बुक्स पढ़ने में 8 दिन, नॉट मोर देन दैट। अनामिका लिख रहे हैं सर डायगोनल रिलेशनशिप बता दो, अभी आएगा ग्रुप 2 में आएगा तब बताऊंगा। बायो का क्या सर? बायो के जेनेटिक की मैराथन आपको नहीं मिली अभी तक? जेनेटिक्स की मैराथन हो रही है आपकी, पता है ना आपको इस संडे को जेनेटिक्स मैराथन, यूहू, doctor Praveen, doctor Jyotsna in one shot, genetics done and dusted. Is doing foreign from MBA good? Is doing MBBS from foreign, so sorry.
Is doing MBBS from foreign good? Harshit, it is good. All depends on what is your preference of movement. अगर आप बाहर जाना चाहते हैं आप ज़रूर जाइए। सर फुल कैम करवा दो प्लीज़। हाँ जी मिनियन जी। यशी लिख रही हैं प्लीज़ रिप्लाई ऑन Telegram. कर तो दिया रिप्लाई यार, Telegram पे रिप्लाई तो कर दिया है मैंने। अब ना आपको झूठ मत बोलिए, आप मुझे ऐसे ऐसे झूठ मत बोलिए। Yashi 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 sir please reply. ओ आपका कल का मैसेज है। हम्म, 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 हम्म। यशी ने एक मैसेज मैसेज पूछा था कि एक बुक है जिसमें 2007 से पेपर है, क्या मैं ये बुक कर लूं? करनी ही है, एक बुक तो आपको करनी है बच्चे, करनी ही है, ठीक है। चलिए, बट बच्चे हैं ज़्यादा, लाइक हैं कम, चलिए कोई बात नहीं। सक्षम चला गया क्या हमारा? हाय सक्षम, हाय सक्षम। कटारिया जी बोल रहे हैं सर फिजिक्स का क्या हुआ? भाई फिजिक्स की मैराथन भी शुरू होने वाली है, चिंता मत कर, चिंता मत कर लड़के, ठीक है। चलिए अब आएंगे ग्रुप टू पे। जैसा ग्रुप वन में पढ़ा है ग्रुप टू में पढ़ने के लिए बहुत कम है, क्योंकि ऑलमोस्ट सारे ट्रेंड्स सेम हैं। Ionization energy down the group decrease होती है, लेकिन एक बात क्लियर कर देता हूं, ध्यान रखिएगा, M G, M G, M G plus से इलेक्ट्रॉन निकालना मुश्किल होता है। एम जी प्लस से इलेक्ट्रॉन निकालना मुश्किल होता है। क्या? क्यों? It is always difficult to remove an electron. It is always difficult to remove an electron from the cation. Note कर लीजिएगा, मैंने बहुत बार बताया सबसे पहले, it is always difficult to remove an electron from cation.
इसलिए मैग्नीशियम का I E two is greater than magnesium का ही आई ई वन। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, बच्चे नहीं समझते, बट यहाँ से क्वेश्चन आता है, ठीक है, fine. Then what we have is the group 2 elements comprise beryllium, बेटा मांगे कार सेंट्रो। अब ये बार बार हो गया, बेटा मांगे कार सेंट्रो बाप राजी, खत्म करेंगे। बेटा मांगे कार सेंट्रो बाप राजी। These except beryllium are known as alkaline earth metals. Except beryllium question आ गया, यानी कि बेटा मांगे, मांगे से शुरू होता है अल्कलाइन अर्थ मेटल्स। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलेंगे वापस। These elements have two electrons in the s orbital of the valence shell. ns2 होती है कॉन्फ़िगरेशन। देखिए two S two, two three S two, four S two, five S two, six S two, seven S two, close, खत्म हो गई ये चीज़। एटॉमिक आयोनिक रेडियाई टेबल पे आते हैं वापस, टेबल पे आते हैं वापस। देखिए क्या है, आप यहाँ समझ जाएँगे। एटॉमिक रेडियाई साइज बढ़ता जा रहा है, मास, कोई दिक्कत ही नहीं है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बढ़ती जा रही है, कोई दिक्कत ही नहीं है। आयनाइजेशन एंथैल्पी कम होती जा रही है, कोई दिक्कत ही नहीं है। आयनाइजेशन एंथैल्पी 2, यानी कि energy required to remove the second electron, लिख लीजिए energy required to remove the second electron, ठीक है। आयनाइजेशन एंथैल्पी आप खुद देखोगे कि second IE is more than first, दूसरे वाला इलेक्ट्रॉन निकालना पहले वाले से मुश्किल होगा, ध्यान रखिएगा, दूसरे वाला निकालना पहले वाले से मुश्किल होता है। Proceeding that, hydration enthalpy decreases down the group, कोई ट्रेंड ही नहीं है, छोड़ दीजिए। Radius, ionic melting point decreases, increases, decreases, trend है, इंपॉर्टेंट, जहाँ ट्रेंड है वहाँ इंपॉर्टेंट है, क्लियर रखेंगे। Boiling point decreases, increases, decreases, increases, trend है, इंपॉर्टेंट है। जहाँ ये एक्सेप्शंस है ना इनऑर्गेनिक के, ये इंपॉर्टेंट है।
ठीक है, great. Then you have density decreases decreases increases, फर्क नहीं पड़ता भाई। बेटा मांगे कार, कैल्शियम तक डिक्रीज करती है फिर इंक्रीज करती है, कोई टेंशन ही नहीं है, नहीं चाहिए आपको। और यहाँ पे सिर्फ इतना, ठीक है। आयनाइजेशन एंथैल्पीज आपको मालूम ही है, first I E are higher than those of the corresponding group 1। पहला इलेक्ट्रॉन निकालना ग्रुप 1 से मुश्किल है क्योंकि यहाँ दो हैं, एक निकालना आसान, मतलब वहाँ एक ही है और एक निकालने से आपका ऑक्टेट पूरा हो जाता है, तो वहाँ एक निकालना आसान है। यहाँ दो हैं, एक निकालने से कोई खास फायदा नहीं मिलता, इसलिए एक निकालना पहले वाले से ज्यादा मुश्किल, ठीक है। This is also done, great. Radium की आई ई टू ज्यादा क्यों है बी ई से? राहुल देव, जब आप पढ़ोगे डी ब्लॉक एफ ब्लॉक में लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन, पी ब्लॉक में इनर्ट पेयर इफेक्ट, जब ये सब चीज़ें टेक इनटू अकाउंट होती हैं तो Inorganic Chemistry में एक्सेप्शंस उसी चक्कर में ही आ जाते हैं, ठीक है। Mohit, why the density shows this strength? Mohit, inorg again I would repeat the same, P block D block जब हम सब कुछ क्लब करते हैं, lanthanide contraction, inert pair effect, ये जब ये जब सारे रीजन जब आप उसको डिटेल में जाते हो तो यू गेट टू रियलाइज कि कुछ कुछ पैरामीटर्स एक दूसरे पे इम्पैक्ट करते हैं एंड देयरफॉर ये सारे एक्सेप्शंस Inorganic Chemistry में हैं। हाउएवर डेंसिटी नेचर का फंक्शन है कि वो नेचर में कैसे मिलता है, तो उसमें आपका क्वेश्चन नहीं है, ठीक है, फाइन, चलेंगे। और इनऑर्गेनिक कब शु-, ऑर्गेनिक कब शुरू होगा, वासिकुर लिख रहे हैं। ऑर्गेनिक मेरे बच्चे इनऑर्गेनिक के बाद होगा। पहले आपका संडे तक ये है, संडे का आपको Biology का मैराथन है, फिर एक सेशन करेंगे हम इन सारे चैप्टर्स के क्वेश्चंस का, वो बहुत मजेदार है। एक दिन में Inorganic Chemistry के सारे क्वेश्चंस खत्म, इसके बाद आपको कुछ करना ही नहीं है, ठीक है। हाइड्रेशन एंथैल्पी क्या है? डिक्रीजेस डाउन द ग्रुप, एकदम सेम ट्रेंड, कोई सोचना ही नहीं है, same trend decreases down the group, fine. Hydration enthalpies are larger than those of alkali metals, ये भी इंपॉर्टेंट है। This compounds of alkaline earth metals are more extensively hydrated, ये ध्यान रखिएगा, हाइड्रेशन एंथैल्पी इनकी ज्यादा है, किसकी? अल्कलाइन अर्थ मेटल की ज्यादा है अल्कली मेटल से, ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है, अल्कली मेटल से अल्कलाइन अर्थ की ज्यादा है, इंपॉर्टेंट।
ठीक है, great. Then we have physical properties higher than the corresponding size जो है इसमें देखिए क्या लिखता है वो, are silvery white lustrous, beryllium and magnesium appear to be somewhat grayish, melting of these points are higher than corresponding alkali metals, trend is not symmetric, छोड़ दीजिए। They show electropositive behavior, electropositive character increases down the group, सबको ही पता है। कैल्शियम, देखिए आ गया ये क्वेश्चन जहां से आया भी है नीट में पिछले साल तो नहीं, लेकिन प्रीवियस ईयर्स में। कैल्शियम, स्ट्रॉन्शियम एंड बेरियम, बेटा मांगे नहीं, कार सेंट्रो बाप इम्पार्ट कलर, लेकिन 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 electrons in magnesium and magnesium, beryllium and magnesium are too strongly bound that they do get excited by the flame. Hence, these elements do not impart any color to the flame. यहां से आ गया क्वेश्चन, यहां से आ गया question. Which of the following elements do not impart, do not impart any color to the flame? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये एक्चुअली में नीट प्रीवियस ईयर्स में आया भी हुआ है। ठीक है, चलते रहेंगे। Chemical properties towards air and water. In air to give beryllium oxide बन गया है। बेरिलियम एंड, uh, क्या गया, beryllium and magnesium are kinetically inert to oxygen and water. Beryllium and magnesium already लिखा है, इलेक्ट्रॉन्स इतने टाइटली होल्ड करते हैं कि कोई खास मजा नहीं आता, because of the formation of an oxide film on their surface. ध्यान रखिएगा, यही एक प्रॉपर्टी बेरिलियम की आपको इसको एल्यूमिनियम से मैच कराएगी, matches with aluminium. Fine. Then you have, however, powdered beryllium burns brilliantly on ignition with air to give BeO. Magnesium is more electropositive and burns with dazzling flame. पढ़ लिया था बचपन में, इसको नहीं पढ़ना। Reactivity towards the halogens, all alkaline earth metals combined with halogen at elevated नहीं पढ़ना। Then you have towards hydrogen, B, ये important है थोड़ा सा देखिए क्या कि अगर BeH2 बनाना है तो Cl2 को LiAlH4 में डालना पड़ेगा, लेकिन अगर आप किसी और का देखोगे what it says is all the elements except beryllium combine with hydrogen, बाकी सारे एलिमेंट्स अपने आप कंबाइन करके हाइड्राइड बना देते हैं, लेकिन बेरिलियम हाइड्राइड बनाने के लिए मुझे बेरिलियम क्लोराइड में रिड्यूस करना पड़ेगा, इसलिए ये एक एक्सेप्शन है। फिर से इसलिए ये एक एक्सेप्शन है फिर से। फाइन। सर UITS के पैसे कब मिलेंगे? आकाश गौतम, मेरे हिसाब से वो शुरू प्रोसेस हो गया है। आई डोंट नो कोई स्पेसिफिक मिस हो गया तो मुझे याद भी नहीं है, but it has been already initiated, तो आपको मिल जाएंगे। अगर आपका नाम उसमें है तो आपको मिल जाएंगे। The alkaline earth metals readily react with acids नहीं चाहिए। रिड्यूसिंग नेचर वहाँ है, यहाँ नहीं है काम का। लिक्विड अमोनिया एकदम सेम, अमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन एकदम सेम है, कुछ डिफरेंस नहीं है, नहीं चाहिए। यूजेस पढ़ लेते हैं। Beryllium is used in the manufacture of alloys. Copper beryllium alloys are used in the preparation of high strength springs. Magnesium forms alloys with aluminium and so on. Is used in magnesium is used in the flash powders. A suspension of magnesium hydroxide in water formula आ गया। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, एक मिल्क ऑफ लाइम भी होगा, ये मिल्क ऑफ मैग्नीशिया क्या होता है? Magnesium hydroxide in water used as an antacid. Magnesium carbonate is toothpaste, calcium is used in the extraction of metals and so on. ये चीज़ भी आपकी खत्म हो गई। जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स आ गए, ऑक्साइड्स एंड हाइड्रोक्साइड्स जैसे एकदम सेम था क्या, जैसे आपने पहले पढ़ा, मोनोऑक्साइड बनाएंगे। Alkaline earth metals monoxide, MgO, CaO, ये ऑलरेडी हमें मालूम है, एक्सेप्ट फॉर BeO, ठीक है। BeO is essentially covalent, छोटा एलिमेंट है इसलिए fine. BeO is amphoteric, aluminium oxide से इसकी प्रॉपर्टी मैच करती है, again matches with aluminium, matches with aluminium. Then you have MO plus H2O. The solubility, thermal stability increases with increasing atomic number. The alkaline earth metal hydroxides are however less basic and less stable. Done. Beryllium hydroxide is amphoteric. यहाँ पे दो रिएक्शंस हैं, आप देखेंगे क्या, एक बेस के साथ रिएक्शन है, एक एसिड के साथ। नोट करेंगे, बेस के साथ मैंने OH4 बनाया, एसिड के साथ भी मैंने OH4 बनाया, सेम रखा है दोनों जगह, ये चीज सेम है, OH4, फाइन। बस वहां पे ऊपर टू प्लस छोड़ दिया, यहाँ सी एल टू डाल दिया और कुछ नहीं किया मैंने, एकदम सेम।
ठीक है, है इंपॉर्टेंट इसलिए बता रहा हूँ। हेलाइड्स में except for beryllium halides all other halides are ionic in nature. Beryllium halides obviously small size है। Beryllium halides are essentially covalent and soluble. Beryllium chloride has a chain structure in solid state. खत्म हो गया, आगे बढ़ाएंगे यहाँ पे। In the vapor phase, BeCl2 tends to form a chloro-bridged dimer which dissociates into linear monomer. The tendency to form halide hydrate, uh, decreases 8, 6, 6 and 2 down the group. The hydration of hydrated chlorides, bromides and iodides can be achieved on heating and so on. नहीं चाहिए, कुछ है ही नहीं यहाँ पे, आगे चलेंगे। Carbonates. Carbonates of alkaline earth metals are insoluble in water and can be precipitated by addition of a sodium or ammonium carbonate solution to a solution. कुछ नहीं, कुछ भी नहीं। Sulfates में are white solids and stable to heat, are readily soluble, step, solubility decreases from greater hydration of BE overcome the lattice enthalpy, nothing else, छोड़ दीजिए। Nitrates are made by dissolution of the carbonates in nitric acid. Magnesium nitrate 6 पानी के साथ होता है, बेरियम नाइट्रेट एनहाइड्रस है। This again shows a decreasing tendency to form hydrates, nothing else. लेकिन important क्या है, all the nitrates decompose on heating to give the oxide. ठीक है, समझ जाएंगे, क्लियर है। यहां जो नहीं पढ़ना वो नहीं पढ़ना, ये सोचना ही नहीं है, मतलब इग्नोर कर दीजिए। रीड करेंगे तो रीड कर सकते हैं, बट वहां से क्वेश्चन नहीं बन सकता, क्वेश्चन वाला वो मटेरियल ही नहीं है। ठीक है, प्लीज एक्सप्लेन नाइट्रेट पार्ट्स आया था पीछे मेरे बच्चे, रुकिए दिखाता हूं आपको। देखिए नाइट्रेट्स जो होते हैं एल्कली मेटल्स के, एल्कली मेटल्स के नाइट्रेट्स ऑक्साइड बनाते हैं। ठीक है, उसने यही लिखा है लाइक लिथियम। क्या लिखा है उसने? Like lithium. All of them decompose on heating to form the oxide like lithium, as simple है। अल्कलाइन अर्थ मेटल लेकिन लिथियम की तरह ऑक्साइड बनाएंगे, बात खत्म। चलेंगे आगे। Then you have anomalous behavior of beryllium, again the same size, क्यों? Exceptionally small atomic size. उसके बाद does not exhibit coordination number more than 4, क्योंकि ऑक्टेट एक्सपैंड तो कर नहीं सकता, डी ऑर्बिटल है ही नहीं, ये बात भी खत्म हो गया। Then you have the oxide and hydroxide are amphoteric in nature.
Underlining part done. Then you have diagonal relationship. मैंने आपको बताया बेरिलियम का एल्यूमिनियम से होता है, बेरिलियम का एल्यूमिनियम से होता है। मैंने आपको बताया डायगोनल रिलेशनशिप कैसे कैसे है। बेरिलियम एसिड से रिएक्ट नहीं करता क्योंकि ऑक्साइड फिल्म बन जाती है, ऑलरेडी बता दिया, खत्म हो गया। Then you have beryllium hydroxide dissolves in aqueous of alkali, तो ये बना रहा है बेरिलेट, क्योंकि वहाँ पे भी सेम बनता है एल्यूमिनेट, सेम है एकदम चीज़। Then you have, have strong tendency to form complexes, लेकिन ये छः है एल्यूमिनियम क्योंकि aluminium can expand octet. Sir BE का हाइड्रेटेड कौन सा वाला सही होगा, दो एच टू ओ वाला या छः एच टू ओ वाला? कहाँ से पढ़ रहे हैं आप? छः एच टू ओ वाला होगा, बट पढ़ कहाँ से रहे हैं? I don't know. Important compounds of calcium, सबसे पहले कैल्शियम ऑक्साइड जिसको हम क्विक लाइम बोलते हैं। क्विक लाइम कैल्शियम कार्बोनेट के डीकम्पोजिशन से बनता है, यहाँ पे इंपॉर्टेंट नहीं है, बचपन का रिएक्शन है, छोड़ दीजिए। आगे जब चलेंगे आपको मिलेगा, पानी डालेंगे तो ये बनेगा स्लेकड लाइम, पानी डालेंगे तो बनेगा स्लेकड लाइम। बात खत्म हो गई। आगे चलेंगे, the addition of limited amount of water breaks the lump of lime, important definition है slaking of lime. Fine, this is an important primary material नहीं चाहिए। फिर आ गया स्लेकड लाइम। स्लेकड लाइम में देखिए एक और नाम आया जिसको बोलते हैं मिल्क ऑफ लाइम। पहले क्या था? मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, ये अब आ गया milk of lime. What it says, it is a white, um, it is a sparingly soluble. The aqueous solution is known as lime water. Aqueous solution is known as nine water, and a suspension of slaked lime in water, milk of lime. लेकिन जब CO2 को पास करते हैं बाइकार्बोनेट में से तो वो प्रेसिपिटेट कर जाता है। On passing excess of CO2, class tenth के दो क्वेश्चंस हैं ये, ध्यान रखिएगा। On on passing CO3, uh, on passing CO2 through lime water it turns milky. याद है, on passing CO2 through lime water it turns milky, very important. Milky होने के बाद when you pass excess of CO2 the milkiness disappears. Milkiness होती है because of the formation of calcium carbonate, और वो डिसअपियर कर जाती है because of the formation of calcium bicarbonate.
ठीक है, समझ जाएंगे, ये इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए। Going ahead, it is used in the preparation of mortar, नहीं चाहिए आपको यहाँ पे। Then you have calcium carbonate. Calcium carbonate is marble भी है, ग्रेनाइट भी है, सब कुछ कैल्शियम कार्बोनेट ही है। Excess of CO2 should be avoided since this leads to the formation of water soluble calcium hydrogen carbonate. कुछ नहीं है, चलते चलेंगे। बिल्डिंग मटेरियल में काम आता है, सीमेंट में है कैल्शियम कार्बोनेट, नहीं चाहिए। Plaster of Paris medical science के बच्चों को चाहिए होता है, बाइंड करने के काम आएगा। हाफ एच टू ओ पानी एब्जॉर्ब करके हार्ड मटेरियल जिप्सम जो कि टू एच टू होता है वो बन जाएगा। यही थॉट है, शाबाश। It is hemihydrate of calcium sulphate, hemi मतलब हाफ, जो कि जिप्सम को हीट करने से बनेगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये क्वेश्चन यूआईटीएस में भी है, नीट के प्रीवियस ईयर्स में भी है। छुपी हुई लाइनें देखिए NCERT में, लास्ट लाइन में दिया है छुपा के, anhydrous calcium sulphate is called dead burnt plaster. ये यूआईटीएस में है ही ऑलरेडी, लेकिन ये नीट का भी सवाल है, डेड बर्न्ट प्लास्टर। चलते रहेंगे आगे तो आपको मिलेगा। It has remarkable property of mixing, 10 से 15 मिनट में ये हार्ड हो जाता है और कुछ नहीं चाहिए। सीमेंट के बारे में यहाँ पे काफ़ी सारे केमिकल्स दिए हैं, कुछ कुछ चीज़ें याद रख सकते हैं। पोर्टलैंड सीमेंट में क्या-क्या होता है, not that great indeed. Calcium oxide, silicon, aluminium oxide, magnesium, iron, sulphur, सिर्फ इतना नाम याद रख सकते हैं, परसेंटेज नहीं याद रखनी। Calcium, silicon, aluminium, magnesium, iron and sulphur, that's all, nothing else. Then you have the raw materials for the manufacture of cement are limestone and clay. Line important कर सकते हैं इसको। Which of the following is the raw material required for the manufacture of cement? Paper आसान आएगा तो यही क्वेश्चंस आएंगे भाई, मुश्किल आएगा तो इससे जो ऊपर पढ़ लिए वर्ड बेस्ड प्रॉब्लम वो आ सकता है, आसान में ये वाला क्वेश्चन आएगा। सीमेंट की कॉम्पोजिशन याद करनी है दीपिका, नहीं याद करनी, ठीक है। Then what you have here, settling of cement. Uh, when mixed with water, the setting of cement takes place to give a hard mass. This is due to the hydration of the molecules of the constituents and their rearrangement. The purpose of adding gypsum is only to slow down the process of setting up of cement to that it gets sufficiently hardened. Cement has become a commodity, नहीं चाहिए. An adult body contains 25 grams magnesium and 1200 gram calcium. नहीं, नहीं, नहीं. All enzymes utilize ATP. Uh, the main pigment for the absorption of light which contains magnesium. Question है UITS में, previous year questions में. Chlorophyll में मैग्नीशियम होता है, क्लोरोफिल में होता है मैग्नीशियम। कैल्शियम कार्बोनेट में कुछ नहीं पढ़ना यशी, कैल्शियम कार्बोनेट में कुछ भी नहीं पढ़ना।
ठीक है। Cell, the calcium concentration in plasma is regulated at about 100 milligrams per liter. It is maintained by two hormones. Calcium की concentration calcitonin and parathyroid hormone से control होती है। Do you know that bone is not an inert and unchanging substance, but it continuously being solubilized and redeposited to the extent of 400 milligrams per day in a man? All this calcium passes through the plasma. Fine. This is all. What is the butterfly bond, Ganesh? Butterfly bond और banana bond वो वाले बॉन्ड्स होते हैं जहां आपके पास इलेक्ट्रॉन्स पूरे नहीं होते, ठीक है। वैसे बटरफ्लाई स्ट्रक्चर है आपके सिलेबस में सी आर ओ फाइव वाला, ठीक है, समझ गए। Fine, so this is all from the S block. जितना आपने काला नीला पीला किया है, इसके अलावा एस ब्लॉक में कुछ भी आपको नहीं पढ़ना। NCERT एनालिसिस एस ब्लॉक का मात्र इतनी ही चीज इंपॉर्टेंट बताती है, इसके अलावा आपको उसमें नहीं घुसना। मोहम्मद आसिफ ब्लीचिंग पाउडर पूछ रहे हैं, वो पी ब्लॉक में आता है क्लोरीन के साथ, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अभी से बता देता हूं, क्लास इलेवेंथ इनऑर्गेनिक का ये सेकंड लास्ट चैप्टर है। अगर आपने पिछली चार पांच क्लासेस हो गई, Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday, पांच क्लासेस अगर आपने बहुत ध्यान से अटेंड करी हैं इलेवेंथ की इनऑर्गेनिक, अब आप पूरी कर सकते हो। कल आपका पी ब्लॉक भी हो जाएगा। कल और दो दिन मांगे मैंने पी ब्लॉक के, कल और परसों, ठीक है। इसीलिए आप प्लीज इसको रिवाइज करिएगा। चैनल में दो दिन और वीडियोस तो आने ही आने हैं, इसलिए इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। NCERT एनालिसिस में आपको ये चीज़ ज़रूर पता हो कि Inorganic Chemistry आनी तो NCERT से ही है, दैट इज ऑल, ठीक है, समझ जाएंगे। That's all from my side for the day. अभी क्लास के बाद आज के नोट्स और हाइड्रोजन और एस ब्लॉक के कंबाइंड ऑलमोस्ट हंड्रेड क्वेश्चंस आपके पास आ जाएंगे, आप उसको ज़रूर अटेम्प्ट करिए, ठीक है। चलिए, take care, have a nice day and God bless you, bye bye.